नमस्कार दोस्तो, मैं हूँ आपका दोस्त सोहनलाल और आप देख रहे हैं कर्मा मसा सेंटर दोस्तो अगर आपको सालो पुरानी कबज है और वो कबज बिल्कुल ठीक नहीं होती खाना बिल्कुल नहीं पसता आपको अगर आप पानी भी पीते हैं तो खाना नहीं पसता और गैस बनती है बहरी बन जैसा लगता है उल्टी जैसा मैसूस होता है जी मचलाने जैसा लगता है अगर आपको ये सब दिक्कते हो रही है तो आपको कबज की सिकायत है अगर आपको कबज है तो आपको क्या करना होगा एक पका हुआ पपीता लेना होगा और स्याम को जब हम सोने से पहले खाना खाते हैं उसके बाद आपको पका हुआ पपीता खाना है और आप देखेंगे कि कितनी भी पुरानी कबज है वो भी ठीक हो जाएगी और सुबहा आपका पेट बिल्कुल साथ हो जाएगा और जिन महिलाओं को महमारी के समय पेट में बहुत दर्द रहता है महमारी नियमित रूप से नहीं होती उन महिलाओं के लिए भी पपीता बहुत अच्छा है वहां महिलाओं भी पका हुआ पपीता रात को सोने से पहले जब खाना खाती है उसके बाद पका हुआ पपीता खाए तो उनकी महमारी भी ठीक हो जाएगी और उनके पेट में जो महमारी के टाइम पे दर्द होता है वो भी होना बंद हो जाएगा अगर आप हमारी ये सब जानकारी से संतुष्ट है तो किर्पया मेरे चैनल को लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और सेहर कीजिए धन्यवाद